नमस्कार, आप देख रहे हैं S P N nine news. Ramdev Baba की मुश्किलें अब बढ़ती नजर आ रही हैं। जी हां, आपको बता दें, baba ramdev के एक पैक्ड हनी का नमूना जांच में फेल हो गया है। आपको बता दें, क्लासिकल का पैक्ड हनी का नमूना जांच में फेल होने पर एक्शन लिया गया है। न्याय कानून के अधिकारी ने आधिकारिक जांच में फेल होने पर कार्रवाई की है। प्राप्त जानकारी के अनुसार करीब चार साल पहले उत्तराखंड के पुष्प भंडार जिले के डीडीहाट से ली गई एक नमूना जांच का नमूना तैयार किया गया था। जांच के बाद पैक्ड शहद का नमूना अधो मानक पाया गया। आदर्श में सुक्रोज की मात्रा क्षमता से अधिक थी। मामले में शुक्रवार को न्याय विभाग के अधिकारी ने डीडीहाट के विक्रेता और इंजीनियर की डिस्ट्रीब्यूटर कंपनी पर एक लाख रुपए का अर्थ दंड लगाया है। आपको बता दें, जिला खाद्य सुरक्षा अधिकारी आमिर शर्मा ने बताया, जुलाई 2020 में विभाग ने डीडीहाट स्थित गौरव ट्रेडिंग कंपनी से पैक्ड रेलवे कंपनी का नमूना एक साथ जांच कर रुद्रपुर स्थित लैब को भेजा था। जांच में सुक्रोज की मात्रा मानक वर्ष पाँच प्रतिशत की जगह ग्यारह दशमलव एक प्रतिशत यानी कि लगभग दोगुने से अधिक पाई गई है। जी हाँ, आपको बता दें कि नवंबर 2021 में डिपार्टमेंट ने रिलेटेड सेलर्स के खिलाफ बॉविड बनाया। इसमें शुक्रवार को न्याय विभाग के अधिकारी एवं फर्नीचर डॉक्टर बेंज वर्णवाल ने यह निर्णय लिया। उनके उत्पाद विक्रेता गौरव ट्रेडिंग कंपनी पर चालीस हजार और super stockist Kanhaji distributor engineer पर साठ हजार रुपये की कमी है।